दिल्ली के जंतर मंतर पर पियम मोदी का पोस्टर लगाए धरने पर बैठी ये महिला ओम शान्ती शर्मा हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जंतर मंतर पर धरने पर बैठी इस महिला की मांग सरकार से नहीं बलकि खुद परधान मंतरी नरेंदर मोदी से हैं। और मांग भी ऐसी कि जिसे आप सुनेंगे तो खुद दंग रह जाएंगे। लेकिन मेरे को सब लोग परिशान करें, प्लिस वाली ज़्यदा परिशान करें। इसलिए मैंने अपना घर बसाना और शादी करने का पूरा पैसला कर लिया। और इसलिए मेरी मोदी जी शादी करना है। जी हाँ तो सुना आपने, आखिर क्या चाहती है ये महिला देश के प्रदहान मंतरी नरेंदर मोदी से। इतना ही नहीं, महिला की माने तो वो पूरा देश घूम कर आ चुकी है। और आखिर में ये फैसला किया है कि मोदी जैसा पूरी दुनिया में कोई नहीं है। क्योंकि मोदी जी एक ऐसे इंसान है जो भगवान का रूप है और कोई यहां पर अच्छे करम है अच्छे इंसान है इसलिए मैं मोदी जी स्याधी करना चाहिए है क्या बाकी अच्छे इंसान नहीं है? इतना ही नहीं महिला की माने तो वो नाकेवल मोदी के साथ साथ जन्मों की कस्म लेना चाहती है बलकि इसके लिए वो पीम को 50 करोड का दहेज भी देने को तयार है खैर जंतर मंतर पर धरने पर बैठी इस महिला की मांग वाकई में बड़ी ही अजीब और गरीब है अलाकि महिला की मांग का पूरा होना असंभव लगता है लेकिन महिला ओम शांती शर्मा का कहना है कि वो अपनी जिद पूरी होने के बाद ही धरना खत्म करेगी कुलदीप शर्मा टोटल न्यूस दिल्ली